नमस्ते, नमस्कार, जय हिंद दोस्तों, स्वागत है आपके अपने YouTube चैनल PCS Maker पे। तो देखिए फ्रेंड्स, हम लोग Edu Teria Current Affairs हम लोग कर रहे थे फ्रेंड्स, उसको आगे आज फिर से कंटिन्यू करते हैं फ्रेंड्स। और देखिए ये सबसे इंपॉर्टेंट इसलिए क्योंकि ये देखिए फ्रेंड्स आपका एक साल का वार्षिकांक है, एक जनवरी दो हज़ार तेईस से लेके एक दिसंबर दो हज़ार तेईस तक का ये लेटेस्ट करंट अफेयर्स है फ्रेंड्स, ठीक है। और जितने भी फ्रेंड्स आपके टॉपिक्स बाय वीडियो था मैं अपलोड करवा कर चुका हूँ, प्लीज़ फ्रेंड्स उसे आप जरूर देखिएगा। और देखिए इसमें टोटल जो टेन प्रैक्टिस सेट है इसका मास्टर वीडियो भी अपलोड है, तो प्लीज़ आप उसे भी जाके जरूर देखिए, क्योंकि फ्रेंड्स आपका जो सत्रह दिसंबर का एग्जाम है, कहीं आपका करंट अफेयर्स से क्वेश्चन छूट ना जाए, मैं इसीलिए आपको टॉपिक्स बाय वीडियो कंप्लीट कराया हूँ। तो देखिए फ्रेंड्स आज का हमारा सबसे बड़ा इंपॉर्टेंट पॉइंट है जो न्यूज़ एट द रेट तीन सौ पैंसठ। देखिए फ्रेंड्स ये आपका मतलब ये क्या लिखा हुआ है, देखिए मतलब ये एक साल में जितने भी करंट अफेयर्स में जो घटना घटे हैं, जो आपके न्यूज़ में है, खबरों में है, उससे रिलेटेड यहाँ पे इस क्वेश्चन पे इसमें दिया हुआ है, तो आप इसे मिस मत कीजिएगा फ्रेंड्स, ये बहुत ही अच्छा इंपॉर्टेंट और आप लोग के डिमांड पे मैं सोचा कि इसको भी लास्ट में कंप्लीट करवा ही दूँ। तो फ्रेंड्स पहले मैं इसको अच्छे से एनालिसिस किया हूँ और उसके बाद मैं आपको ये टॉपिक आपको पढ़ा रहा हूँ, ठीक है। तो चलिए, तो याद रखिएगा ये शुरू से लेकर वीडियो अंत तक जरूर देखिएगा। अगर आपको और बहुत सारा टॉपिक्स वीडियो चाहिए तो फ्रेंड्स प्लीज़ आप PCS Maker से जुड़ जाइए, आपको यहाँ पे बहुत सारे अच्छे अच्छे वीडियो प्रोवाइड किया गया है, ठीक है, तो उसे आप जरूर देखिएगा फ्रेंड्स। चलिए ठीक है, तो देखिए सबसे पहले आप लोग देखे होंगे, सुने भी होंगे इजराइल इजराइल हमास युद्ध, इसके बारे में आप लोग सुने होंगे, ये अभी हाल ही में खबरों में है। तो देखिए ये सात अक्टूबर दो हज़ार तेईस को हमास ने ऑपरेशन तूफान अल अक्सा के तहत इजराइल पर हमला किया था। तो क्वेश्चन ऐसे आएगा फ्रेंड्स, याद रखिएगा कि इजराइल पर हमला जो हमास ने किया था वह मतलब वह किसके तहत किया था, तो याद रखिए ऑपरेशन तूफान अल अक्सा के तहत इजराइल पर हमला किया था कौन, तो हमास किया था। ध्यान रखिएगा सात अक्टूबर दो हज़ार तेईस को किया था। और याद रखिएगा कि ऑपरेशन आयरन Sports के तहत इजराइल ने भी जवाबी हमला किया था। तो इजराइल ने कौन सा हमला किया, तो ऑपरेशन आयरन आयरन Sports, याद रखिएगा, ठीक है। और ऑपरेशन तूफान अल अक्सा किसने किया था, तो हमास ने हमला किया था, ठीक है। और देखिए ये इंपॉर्टेंट लाइन है क्या कि भारत ने इजराइल के नागरिकों को निकालने के लिए ऑपरेशन अजय चलाया। तो ये बहुत इंपॉर्टेंट फ्रेंड्स, ये क्वेश्चन यहाँ पे आएंगे कि भारत ने इजराइल से नागरिकों को निकालने के लिए कौन सा ऑपरेशन चलाया, तो ऑपरेशन अजय। देखिए फ्रेंड्स ऑपरेशन से संबंधित जितने भी पॉइंट है मैं अपलोड कर दिया हूँ, तो एक बार आप उसे आप जरूर जाके देखिएगा, ठीक है। और हमास या इस्लामी प्रतिरोध आंदोलन की स्थापना कब हुई थी, तो नाइनटीन एटी सेवन में कार्यकर्ता अहमद यासीन द्वारा गाजा में की गई थी। तो ये भी इंपॉर्टेंट है, इसको भी ध्यान रखिएगा कि कब की गई थी, उन्नीस सौ सतासी में हमास या इस्लामी प्रतिरोध आंदोलन की स्थापना की गई थी, अहमद यासीन के द्वारा गाजा में इसकी स्थापना की गई थी। अब देखिए यहाँ पे कुछ संबंधित तथ्य देखिएगा, तो इजराइल ने उन्नीस सौ अड़तालीस में स्वतंत्र हुआ और कई युद्ध लड़े। तो क्वेश्चन यहाँ पे यह आ सकता है कि इजराइल जो है वो कब स्वतंत्र हुआ, तो नाइनटीन फोर्टी एट में हुआ था, ठीक है। अरब इजराइल युद्ध हुआ था उन्नीस सौ अड़तालीस में, स्वेज नहर संकट आया था उन्नीस सौ छप्पन में, ठीक है, और छः दिवसीय युद्ध चला था उन्नीस सौ सड़सठ में, ठीक। अगर हम बात करते हैं ओस्लो समझौता, ये उन्नीस सौ तिरानवे में हुआ था, दो राज्य समाधान का कार्यान्वयन, ठीक है। और अब्राहम समझौता कब हुआ था? 2020 में। यह इजराइल, यूएई और बहरीन के बीच शांति समझौता है। देखिए फ्रेंड्स, अभी अब खबर में जो आपका इजराइल हमास है तो इससे रिलेटेड आपको जितने भी पॉइंट है ये इसमें दिया हुआ है, तो ये बहुत अच्छा पॉइंट है फ्रेंड्स, आप प्लीज़ वीडियो को मिस मत कीजिएगा, ये बहुत अच्छा इंपॉर्टेंट है आपके एग्जाम में पॉइंट है, ठीक है। नेक्स्ट, वन संरक्षण संशोधन अधिनियम 2023। तो देखिए अगर हम सबसे पहले हम बात करते हैं क्या कि 12 दिसंबर उन्नीस सौ छियानवे, और डेट याद रखिएगा 12 दिसंबर उन्नीस सौ छियानवे को यह उससे पहले वन उपयोग से गैर वन में परिवर्तित भूमि पर लागू नहीं हुआ था, ठीक है। अगर हम बात करते हैं क्या अधिनियम के तहत निम्नलिखित छूट, तो रेल लाइन या सार्वजनिक सड़कों के किनारे वन भूमि, अंतर्राष्ट्रीय सीमाओं के साथ 100 किलोमीटर के भीतर स्थित भूमि, ठीक है, गतिविधियां जैसे चिड़ियाघर, सफारी, इको पर्यटन, सिल्वीकल्चर और केंद्र सरकार द्वारा निर्देशित कोई अन्य उद्देश्य, ठीक है। और नेक्स्ट है कि वामपंथी उग्रवाद प्रभावित जिला में सार्वजनिक उपयोगिता परियोजनाओं के लिए 5 हेक्टेयर तक धन भूमि वन भूमि प्रस्तावित है, ठीक है। अगर हम बात करते हैं कि यह अधिनियम वन संरक्षण अधिनियम 1980 में संशोधित किया गया, तो ये इंपॉर्टेंट है। आया कब था? उन्नीस सौ छियानवे में, लेकिन संशोधित हुआ था उन्नीस सौ अस्सी में, ध्यान रखिएगा, ठीक है। चलिए, ये इससे पहले फ्रेंड्स ये लागू नहीं था, ध्यान रखिएगा। चलिए नेक्स्ट है आपका कि भारतीय अंतरिक्ष नीति ये 2023। तो देखिए फ्रेंड्स ये अभी हाल ही में हमारे खबर में है, तो इसके रिलेटेड क्वेश्चन हम देख लेते हैं। तो देखिए सबसे पहले बात करते हैं कि भारतीय भारतीय अंतरिक्ष नीति का उद्देश्य है कि क्षेत्र में निजी कंपनियों के निवेश और भागीदारी को बढ़ावा देना और भविष्य में वैश्विक अंतरिक्ष अर्थव्यवस्था के हिस्सेदारी में 10% तक का बढ़ाने पर ध्यान रखा गया, ठीक है। और यह नीति चार विशिष्ट संबंधित इकाइयां बनाती हैं। पहला इसरो रिसर्च और इनोवेशन पर फोकस करेगा, उसका बाद इन स्पेस जो भारतीय राष्ट्रीय अंतरिक्ष संवर्धन और प्राधिकरण केंद्र, सभी अंतरिक्ष गतिविधियों के प्राधिकरण के लिए एकल खिड़की एजेंसी के रूप में कार्य करेगा, ठीक है। चलिए नेक्स्ट, नेक्स्ट है आपका कि new space India limited NSIL, यहाँ पे एनएसआईएल का फुल फॉर्म याद रखिएगा, एनएसआईएल का न्यू स्पेस इंडिया लिमिटेड प्रौद्योगिकियों का व्यवसायीकरण करेगा, ठीक है। अगर हम बात करते हैं क्या कि भारत में निजी तौर पर विकसित पहला रॉकेट वर्ष 2022 में विक्रम एस है, याद रखिए ये इंपॉर्टेंट है, निजी पर कौन है? विक्रम एस है, जिसे मिशन जिसे मिशन प्रारंभ के तहत लॉन्च किया गया था और इसे स्काई रूट एरोस्पेस द्वारा विकसित किया गया था। ये क्वेश्चन फ्रेंड्स आपके एग्जाम में आया था, ध्यान रखिएगा, ये इंपॉर्टेंट है, याद रखिएगा कि जो विक्रम एस है ये फ्रेंड्स आपके क्या है, तो एक मिशन प्रारंभिक तक लॉन्च किया गया था जिसे स्काई रूट एरोस्पेस द्वारा विकसित किया गया था, ठीक है। तो ये आप लोग के लिए एग्जाम पॉइंट से इंपॉर्टेंट है। नेक्स्ट, अब देखिए फ्रेंड्स नेक्स्ट है कि भारत कनाडा संबंध चर्चा में, तो देखिए ये जो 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 न्यूज़ आपके चर्चा में जहाँ से क्वेश्चन बन सकते हैं वो सब क्वेश्चन इसमें दिया हुआ है, ठीक है। चलिए अगर हम बात करते हैं कि कनाडाई पीएम ने भारत पर खलिस्तान नेता हरदीप सिंह निज्जर की हत्या में शामिल होने का आरोप लगाया है। तो देखिए फ्रेंड्स, ये किसने लगाया? तो कनाडाई पीएम ने, ठीक है। अगर हम बात करते हैं कि फाइव आइज इंटेलिजेंस अलायंस, देखिए फाइव आइज इंटेलिजेंस अलायंस में कौन कौन सा देश शामिल है? तो याद पहला याद रखिए यूएसए, यूके, ऑस्ट्रेलिया, कनाडा और न्यूजीलैंड। तो ये ध्यान रखिएगा कि फाइव आइज इंटेलिजेंस अलायंस में कौन कौन से देश शामिल है। मेरे साथ बोलिएगा यूएसए, यूके, ऑस्ट्रेलिया, कनाडा और न्यूजीलैंड, ठीक है। द्वारा साझा किया गया, सी, द्वारा साझा की गई कि खुफिया जानकारी पर यह आरोप लगाया गया है। वित्त वर्ष दो हज़ार बाईस तेईस में eight point one six billion dollar में कनाडा भारत का पैंतीसवां सबसे बड़ा व्यापारिक भागीदार है, तो याद रखिएगा, ठीक है। पैंतीसवां है भागीदारी, मतलब व्यापारिक भागीदारी था। और कनाडा भारत में अठारहवां सबसे बड़ा विदेशी निवेशक है, तो ये भी दोनों पॉइंट आप लोग याद रखिएगा, ठीक है। अगर हम बात करते हैं कि भारत कनाडा राजनयिक संबंध उन्नीस सौ सैंतालीस में अस्तित्व में आए थे, ठीक है। अगर बात करें कि उन्नीस सौ पचासी में टोरंटो से लंदन जा रही एयर इंडिया का उड़ान संख्या एक सौ बिरासी पर सिख अलगाववादियों जो कनाडा स्थित है ने बम विस्फोट की, जिसमें तीन सौ उनतीस लोग मारे गए थे। और दो हज़ार दस में सैन्य परमाणु समझौता और दो हज़ार पंद्रह में रणनीतिक साझेदारी पर हस्ताक्षर किए गए थे कनाडा के बीच में। दो हज़ार दस में सैन्य परमाणु समझौता और दो हज़ार पंद्रह में रणनीतिक साझेदारी पर हस्ताक्षर किए गए थे भारत के द्वारा, ठीक है। चलिए अब देखिए फ्रेंड्स, ये बहुत इंपॉर्टेंट है जाति आधारित गणना, ये आपको अभी हाल ही में खबर में नहीं जाते फ्रेंड्स, यहाँ से क्वेश्चन आ सकते हैं, एक बार देखिएगा जरूर इसको। चलिए देखते हैं, बात करते हैं क्या कि बिहार सरकार ने दो अक्टूबर दो हज़ार तेईस को जाति आधारित गणना रिपोर्ट जारी की और इस गणना के अनुसार बिहार की जनसंख्या तेरह दशमलव जीरो सात करोड़ है, पहला पॉइंट। दूसरा है, सर्वेक्षण के अनुसार अत्यंत पिछड़ा वर्ग यानी कि ईबीसी है thirty six point zero one percent, पिछड़ा वर्ग यानी कि बीसी है सत्ताईस दशमलव वन टू परसेंट, ठीक है। नेक्स्ट है आपका अनुसूचित जाति है उन्नीस दशमलव छः पाँच प्रतिशत और अनुसूचित जनजाति है एक दशमलव छः आठ प्रतिशत और सामान्य वर्ग है पंद्रह दशमलव पाँच दो प्रतिशत है, ठीक है। अगर हम बात करते हैं कि इस सर्वेक्षण के आधार पर बिहार सरकार ने राज्य सरकार की नौकरियों और शैक्षणिक संस्थाओं से वंचित जातियों के लिए कोटा 50% से बढ़ाकर पैंसठ परसेंट कर दिया गया। ये इंपॉर्टेंट है, याद रखिएगा। जिसमें राज्य में कुल आरक्षण कितना है तो पचहत्तर प्रतिशत है। तो क्वेश्चन फ्रेंड्स ऐसे आ सकता है कि जो, जो हमारे जो वंचित जातियों के लिए कोटा पचास परसेंट से बढ़ाकर कितना कर दिया, सिक्सटी फाइव परसेंट, लेकिन अभी वर्तमान में कुल आरक्षण कितना है तो सेवेंटी फाइव परसेंट है। नेक्स्ट, बिहार सरकार ने कहा है कि यह पूर्ण पैमाने पर जनगणना नहीं बल्कि एक सामाजिक सर्वेक्षण है, ठीक है। अब देखिए यहाँ पे क्वेश्चन इंपॉर्टेंट आपके एग्जाम पॉइंट्स की अनुच्छेद दो सौ छियालीस, टू हंड्रेड फोर्टी सिक्स के तहत जनगणना एक संघ का विषय है। तो याद रखिए क्वेश्चन आएगा कि जनगणना एक संघ का विषय है किस अनुच्छेद के तहत, तो दो सौ छियालीस, दो दूना चार दूना आठ नहीं सॉरी दो दूना दो सौ छियालीस हुआ दो चार छः, two plus two plus two, याद रखिएगा, ठीक है।
चलिए अगर हम बात करते हैं इसके पृष्ठभूमि की, तो देखिए आराम से, आखिरी बार एस ई सी सी के रूप में जाति जनगणना 1931 में आयोजित की गई थी, तो ये याद रखिएगा। आखिरी बार पहल क्या हुआ था? 1931 में हुआ था। आज़ादी आज़ादी के बाद 2011 में सामाजिक आर्थिक नीति जनगणना हुई थी, लेकिन जातिगत आंकड़े जारी नहीं किए गए थे। अगर बात करें कि दूसरा पिछड़ा वर्ग आयोग यानी कि मंडल आयोग 1979 में गठित, 1980 में प्रतिवेदन समवर्ती तथा 1990 में इसे लागू किया गया था और अनुमान लगाया गया कि ओबीसी आबादी बावन प्रतिशत है। ठीक है, अब देखिए डीप ओशन मिशन समझते हैं हम लोग, ये भी इंपॉर्टेंट है, ये भी आपके खबर में फ्रेंड्स, खबर में जो आपके न्यूज़ है वो सभी यहाँ पे दिया हुआ है, तो प्लीज़ आप इसे जरूर देखिएगा। पृथ्वी विज्ञान मंत्रालय की एक महत्वाकांक्षी पहल है। ठीक है, पाँच वर्ष की अवधि के लिए अनुमानित लागत है चालीस चालीस चार हज़ार सतहत्तर करोड़। ठीक है, चालीस सौ सतहत्तर करोड़ है। और बात करें इसका उद्देश्य का, तो ये हिंद महासागर से पॉलीमेटेलिक नोड्यूल निकालना और मानवयुक्त पनडुब्बी वाहन M A T Y S A मैटसा सिक्स थाउजेंड में तीन व्यक्तियों को समुद्र में छः हज़ार मीटर की गहराई पर भेजेगा। ठीक है, अगर बात करते हैं क्या कि गहरे समुद्र में वनस्पतियों और जीवों की जैव प्रवक्षण, ठीक है, और अपतटीय महासागर थर्मल ऊर्जा रूपांतरण के लिए इंजीनियरिंग डिजाइन और महासागर जलवायु परिवर्तन सलाहकार सेवाओं का विकास। ठीक है, तो ये जानिएगा फ्रेंड्स, ये इंपॉर्टेंट आप लोग के मानव पनडुब्बी वाहन जो है मैटसी यानी कि सिक्स थाउजेंड में तीन व्यक्तियों को समुद्र में छः हज़ार मीटर तक गहराई में ले आएगा, तो ये आप लोग के लिए इंपॉर्टेंट है, ध्यान रखिएगा। भारत की पहली राष्ट्रीय सुरक्षा रणनीति, तो देश के सुरक्षा उद्देश्यों और उन्हें प्राप्त करने के लिए अपनाए जाने वाले तरीकों के रूपरेखा रणनीति। तो देखिए हुड्डा समिति की सिफारिश पर गठित किया गया था। तो यहाँ पे क्वेश्चन ये आ सकता है कि भारत की पहली राष्ट्रीय सुरक्षा रणनीति जो है किस समिति के सिफारिश पर इसको गठन किया गया, गया था, तो देखिए हुड्डा समिति। ठीक है, तो यहाँ से एक क्वेश्चन यहाँ से बन सकते हैं। नेक्स्ट अगर हम बात करते हैं क्या कि सैन्य, आर्थिक और कूटनीतिक मामलों के माध्यम से राष्ट्र के हितों और सुरक्षा की रक्षा करना है। ठीक है, अगर बात करें इनोवेशन और टेक्नोलॉजी के लिए नए विभाग स्थापित किए जाएंगे, सुरक्षा साइबर सुरक्षा के लिए अलग से बजट का प्रावधान किया जाएगा। तो ये इंपॉर्टेंट है कि अलग से बजट का प्रावधान किसके लिए किया जाएगा, तो साइबर सुरक्षा के लिए किया जाएगा। ठीक है, नेक्स्ट नारी शक्ति वंदन अधिनियम 2023। तो देखिए ये इंपॉर्टेंट है कि जो अभी नारी शक्ति जो वंदन अधिनियम हुआ है इसमें फिर से एक संशोधन हुआ है, तो याद रखिए एक सौ छवां संशोधन वन जीरो सिक्स संवैधानिक संशोधन अधिनियम 2023। तो क्वेश्चन आएगा फ्रेंड्स की नारी शक्ति वंदन अधिनियम 2023 में संविधान का कैमा संशोधन हुआ है, तो एक सौ छवां संशोधन हुआ, ये इंपॉर्टेंट है, वीवीआई याद रखिएगा। ठीक है, और ये भी इंपॉर्टेंट है कि यह लोकसभा, राज्य विधानसभा और दिल्ली विधानसभाओं में महिलाओं के लिए तैंतीस प्रतिशत आरक्षण अनिवार्य किया है। तो कौन कौन? लोकसभा, राज्य विधानसभाओं और दिल्ली विधानसभाओं में महिलाओं के लिए केवल, याद रखिएगा, थर्टी थ्री प्रतिशत आरक्षण अनिवार्य करता है। ठीक है, चलिए अगर नेक्स्ट अगर बात करते हैं, यह मौजूदा एससी और एसटी आरक्षण के भीतर महिलाओं के लिए एक तिहाई सीटों का आरक्षित करता है।
आरक्षण पंद्रह वर्षों के लिए प्रदान किया गया। इसके पश्चात संसद द्वारा निर्मित विधि के मध्य जारी किया जा सकता है। देखिए तो ये आरक्षण जो है फ्रेंड्स ये केवल पंद्रह वर्ष है, पंद्रह वर्ष के बाद इसे चेंज भी किया जा सकता है। दो यहाँ पे इंपॉर्टेंट है, एक ये वाला और एक ये वाला, याद रखिएगा। चलिए यहाँ पे एक देख लेते हैं कि इसमें कौन कौन सा अनुच्छेद जोड़ा गया, तो ये भी इंपॉर्टेंट है। तो अनुच्छेद 330 के ए और 332 के ए जोड़ा गया, ठीक है। चलिए अनुच्छेद 170 के तीन और और बेरासी में संशोधन किया गया और परिसर के लिए, ठीक है, परिसीमन के लिए इसमें किया गया, ठीक। चलिए अगला देखते हैं हम लोग। नेक्स्ट है कि जी ट्वेंटी दिल्ली घोषणा, ये भी फ्रेंड्स आपके एग्जाम पॉइंट से इंपॉर्टेंट है। जी से देखिए अगर बात करें कि जी जो ट्वेंटी जी ट्वेंटी जो सबमिट हुआ था भारत में, इसका एक थीम है फ्रेंड्स, आदर्श वाक्य जिसको कहते हैं वसुधैव वसुधैव कुटुंबकम, मतलब एक परिवार यानी कि वन वन अर्थ, एक पृथ्वी, एक परिवार, वन फैमिली और वन फ्यूचर, एक भविष्य। तो इसका थीम है फ्रेंड्स, आप इंग्लिश, हिंदी और संस्कृत दोनों में आप याद कर सकते हो। वसुधैव कुटुंबकम, एक पृथ्वी, एक परिवार, एक भविष्य। अभी हाल ही में जो आपका जो एक बीपीएससी टीचर वाला एग्जाम हुआ है उसमें पूछा था कि जी ट्वेंटी की थीम क्या है, तो याद रखिएगा वन पृथ्वी, one family, one future, English में पूछा था, तो दोनों तीनों आप लोग ध्यान रखिएगा, ठीक है। चलिए अगर बात करते हैं क्या रूस यूक्रेन युद्ध पर कहा गया है कि सभी राज्यों को संयुक्त राष्ट्र चा, चार्टर रूप में कार्य करना चाहिए, ठीक है। अगर हम बात करते हैं क्या कि महिला सशक्तिकरण पर कार्य समूह का निर्माण करना चाहिए। नेक्स्ट है आपका कि ग्लोबल डिजिटल पब्लिक इंफ्रास्ट्रक्चर की स्थापना की जाए और दो हज़ार तीस तक तीन गुना नवीकरणीय ऊर्जा क्षमता को बढ़ाया जाए, ठीक है। और जी ट्वेंटी की पहली बार U N G A seventy five one या यू एन एस सी सुधार पर समझौता अफ्रीकी संघ सम्मिलित है। और नेक्स्ट है आपका कि वैश्विक जैव ईंधन गठबंधन और I S A के साथ ग्रीन हाइड्रोजन इनोवेशन सेंटर की स्थापना की जाएगी। और जी ट्वेंटी की स्थापना ये इंपॉर्टेंट है, उन्नीस सौ निन्यानवे में की गई थी, एशियाई वित्तीय संकट के बाद इसकी स्थापना की गई थी, ठीक है फ्रेंड्स। तो ये याद रखिएगा। तो देखिए फ्रेंड्स जी ट्वेंटी के बारे में थोड़ा सा मैं डिटेल एक बार जान लेता हूँ। देखिए अगर हम बात करते हैं कि भारत की जो अध्यक्षता जी जी ट्वेंटी हुई है वो भारत की अध्यक्षता करेगा, ठीक है। और अगर हम बात करते हैं क्या कि जी ट्वेंटी में जो शिक्षा जो शिक्षा जो मंत्रियों की बैठक का आयोजन हुआ है वो कहाँ होगा, तो पुणे महाराष्ट्र में इसका आयोजन किया जाएगा, ठीक है। अगर हम बात करते हैं जी ट्वेंटी के बारे में तो देखिएगा यहाँ से कि दो हज़ार तेईस की जी ट्वेंटी की अध्यक्षता भारत के द्वारा की जाएगा, ठीक है। और जी ट्वेंटी की स्थापना कब हुआ, तो डेट ये उन्नीस सौ निन्यानवे के साथ याद रखिएगा छब्बीस सितंबर, ठीक है, छब्बीस सितंबर उन्नीस सौ निन्यानवे को हुआ था, ठीक है। अगर देखिए फ्रेंड्स ये तो जी ट्वेंटी या दो हज़ार चौबीस में जी ट्वेंटी की अध्यक्षता कौन करेगा, तो याद रखिएगा कि दो हज़ार चौबीस में जो जी जी ट्वेंटी की अध्यक्षता ब्राज़ील द्वारा किया जाएगा, ठीक है। तो ये भी याद रखिएगा। और याद रखिएगा जी ट्वेंटी अब जी ट्वेंटी वन नहीं वन हो जाएगा क्योंकि इसमें अफ्रीकी देश शामिल हो गया और अफ्रीकी संघ शामिल हुआ। अफ्रीकी संघ में टोटल कितने देश है, तो चौवन देश इसमें शामिल है। तो जी ट्वेंटी के बारे में थोड़ा सा बता देना, इसको आप लोग ध्यान से सुनिएगा, ठीक है। चलिए तो ये क्लियर हो गया ना। और एक और याद रखिएगा जी ट्वेंटी के संस्कृति मंत्रियों की बैठक कब हुई, तो वाराणसी में हुई थी। जी ट्वेंटी में महिला सशक्तिकरण पर मंत्री स्तरीय बैठक कहाँ हुई, तो गांधीनगर में हुई है, ठीक है। तो ये सब बहुत सारे सम्मेलन है, तो इसको भी आप लोग याद रखिएगा, ठीक है। चलिए नेक्स्ट अब भारत मध्य पूर्व यूरोप आर्थिक गलियारा, इसको देखते हैं। तो देखिए अगर हम बात करते हैं कि I M E C global infrastructure and investor P G I I के लिए साझेदारी का हिस्सा है, ठीक है। और I M E C ने में rail road ship to rail network शामिल है, जिसे दो कॉरिडोर, एक कॉरिडोर है पूर्वी हो गया गलियारा, दूसरा उत्तरी गलियारा। तो पूर्वी गलियारा की बात करें तो भारत को अब अब भारत को अरब की खाड़ी से जोड़ेगा, याद रखिए ये इंपॉर्टेंट है फ्रेंड्स, याद रखिए। पूर्वी गलियारा किसको जोड़ेगा? तो भारत को अरब की खाड़ी से जोड़ेगा। और उत्तरी गलियारा क्या है? तो गल्फ को यूरोप से जोड़ेगा, ठीक है। चलिए नेक्स्ट, इसका उद्देश्य आप लोग देख लीजिएगा फ्रेंड्स, मैं आपको पीडीएफ दे दूंगा, ठीक है। तो आप PCS Maker टेलीग्राम से नीचे दिएगा डिस्क्रिप्शन बॉक्स में लिंक है, उसे ज्वाइन होकर मैं इसका पीडीएफ पीडीएफ दे दूंगा, जो इंपॉर्टेंट मैं आपको वो बता रहा हूँ, ठीक है। चलिए देखिए भारत ग्लोबल साउथ और एफ I P I C. देखिए सत्रह नवंबर दो हज़ार तेईस को भारत ने ग्लोबल साउथ समिट के दूसरे संस्करण की मेजबानी की, जिसमें 125 देशों ने क्या लिया, भाग लिया। तो ये क्वेश्चन इंपॉर्टेंट, कितने देशों ने भाग लिया? तो 125 देशों ने। नेक्स्ट इसका थीम याद रखिए, global south together for everyone's growth everyone's trust. किसका थीम है? तो भारत ग्लोबल साउथ और F F I P I C का, ठीक है, इसका थीम है। नेक्स्ट है कि ग्लोबल साउथ शब्द की कोई सख्त भौगोलिक परिभाषा नहीं है। ग्लोबल नॉर्थ और ग्लोबल साउथ को ब्रांट लाइन द्वारा विभाजित किया जाता है। तो ये फ्रेंड्स आप लोगों के लिए इंपॉर्टेंट है, याद रखिएगा कि ग्लोबल नॉर्थ और ग्लोबल साउथ को किस लाइन द्वारा विभाजित किया जाता है? तो ब्रांट लाइन, ब्रांट लाइन याद रखिए फ्रेंड्स, कौन सा लाइन? तो ब्रांट लाइन के द्वारा ग्लोबल साउथ और ग्लोबल नॉर्थ को विभक्त किया जाता है, ठीक है। नेक्स्ट अगर हम बात करते हैं कि ग्लोबल साउथ शब्द उन्नीस सौ उनहत्तर ईस्वी में कार्ल ओगलेप्सी द्वारा गढ़ा गया था। तो फ्रेंड्स उन्नीस सौ नाइनटीन सिक्सटी नाइन से याद आ रहा होगा इसरो का स्थापना, ध्यान रखिएगा फ्रेंड्स, ठीक है, इसरो का स्थापना नाइनटीन सिक्सटी नाइन में हुआ था। तो भारत प्रशांत द्वीप सहयोग मंच का तीसरा शिखर सम्मेलन Port Moresby Papua New Guinea में आयोजित हुआ है, ठीक है। चलिए भारत और पापुआ न्यू गिनी द्वारा सह अध्यक्षता हुआ था इसमें, और विकास के लिए बारह सूत्रीय फार्मूला तैयार किया जाएगा और सौर ऊर्जा परियोजना के लिए भारत द्वारा समोआ को 100 मिलियन अमेरिकी डॉलर को ऋण सहायता दी जाएगी। नेक्स्ट है आपका कि राष्ट्रीय राष्ट्रीय लॉजिस्टिक्स नीति एन एल पी दो हज़ार बाईस। देखिए हाल ही में भारत ने एन एल पी का एक वर्ष पूरा हुआ है, ठीक है। अगर हम इसका उद्देश्य क्या है तो लॉजिस्टिक्स की लागत को कम करना, दो हज़ार तीस तक वैश्विक बेंचमार्क तक पहुंचाना, दो हज़ार तीस तक शीर्ष पच्चीस देश में आना और कृषि उत्पादकों की बर्बाद बर्बादी को रोकना, ठीक है। अगर बात करें कि सभी लॉजिस्टिक्स की निगरानी के लिए सिस्टम इम्प्रूवमेंट ग्रुप का गठन किया गया है, ठीक है। और एनएलपी को सी एल ए पी यानी कि व्यापक लॉजिस्टिक्स एक्शन प्लान के माध्यम से लागू किया जाएगा, जिसमें आठ कार्य क्षेत्र होंगे। ठीक है, और वर्तमान में भारत विश्व बैंक लॉजिस्टिक्स प्रदर्शन सूचकांक दो हज़ार तेईस में ग्यारहवें स्थान पे है तो अड़तीस पे। तो ये याद रखिएगा कि वर्तमान में भारत जो है वह विश्व बैंक लॉजिस्टिक्स प्रदर्शन सूचकांक दो हज़ार तेईस में अड़तीसवें स्थान पे है। तो देखिए फ्रेंड्स, आपको सभी याद नहीं करना, बस एक बार आप सुनिए जो मैं आपको बता रहा हूँ कि ये इंपॉर्टेंट है, यहाँ से क्वेश्चन बन सकते हैं, तो उस पर ज़्यादा फोकस करना है। ठीक है, चलिए अब देखिए फ्रेंड्स, ये तो आपके लिए वी वी आई एग्जाम में देखिए पीएम विश्वकर्मा योजना देखे होंगे, अभी हाल ही में सत्रह सितंबर जो आपके विश्वकर्मा पूजा था उस दिन ये लॉन्च किया गया था। तो सत्रह सितंबर को विश्वकर्मा जयंती के अवसर पर प्रधानमंत्री ने पारंपरिक शिल्प और कौशल में लगे श्रमिकों को सरकारी सहायता देने के लिए नई दिल्ली में पीएम विश्वकर्मा योजना की शुरुआत। ये इसकी शुरुआत कहाँ हुई? तो नई दिल्ली में। यहाँ से क्वेश्चन पहलेंगे, पहला क्वेश्चन। दूसरा क्या कि सूक्ष्म लघु और मध्यम उद्यम उद्यम मंत्रालय नोडल एजेंसी और यह एक केंद्रीय क्षेत्र की योजना है। नेक्स्ट है कि अवधि वित्तीय वर्ष दो हज़ार तेईस से चौबीस में वित्तीय वर्ष दो हज़ार सत्ताईस से अट्ठाईस तक इसकी अवधि है, तो तेईस से चौबीस से से वित्तीय वर्ष सत्ताईस से अट्ठाईस तक। ठीक, अगर हम बात करें कि अब तक प्रारंभिक परिव्यय यानी कि तेरह हज़ार करोड़ है और इसमें अट्ठारह पारंपरिक क्षेत्र शामिल है। ठीक है, इसमें क्या क्या शामिल है उद्देश्य देखिए, तो पीएम विश्वकर्मा प्रमाण पत्र और आईडी कार्ड, कौशल उन्नयन, टूलकिट प्रोत्साहन, ऋण सहायता, डिजिटल लेन देन के लिए प्रोत्साहन और विपणन समर्थन इसमें किया जाएगा। अब देखिए इसकी, इसको कार्ड मतलब पात्रता कब मिलेगी, तो न्यूनतम अठारह वर्ष होना चाहिए। लाभ परिवार के एक से तक ही सीमित रहेगा, मतलब आपके फैमिली में किसी एक को मिलेगा, सभी को नहीं दिया जाएगा। और हाथों और औजारों से काम करने वाले कारीगर शिल्पकार, इसको इनको दिया जाएगा। ठीक है, अब देखिए सशस्त्र बल विशेष अधिकार अधिनियम उन्नीस सौ अंठावन। तो देखिए यह अधिनियम अरुणाचल प्रदेश, असम, मणिपुर, मेघालय, मिजोरम, नागालैंड, त्रिपुरा के आसान क्षेत्रों में सशस्त्र बलों का विशेष शक्तियां प्रदान करता है। देखिए फ्रेंड्स, क्वेश्चन यहाँ पे ऐसे आ जाएगा कि इनमें से कौन सा राज्य इसमें सशस्त्र सीमा लागू नहीं है, तो याद रखिएगा कि कहाँ पे लागू, अरुणाचल प्रदेश, असम, मणिपुर, मेघालय, मिजोरम, नागालैंड, त्रिपुरा। ठीक है, इसमें है, बाकी और सब में नहीं है, ध्यान रखिएगा। देखिए इसमें प्रावधान क्या है कि बिना वारंट के संदिग्ध लोगों को गिरफ्तार, मान लीजिए अगर हमको आप पे डाउट रहेगा तो मैं आपको गिरफ्तार कर सकता हूँ, तो ये इसका मतलब ये हुआ। ठीक है, और कानून के अनुसार किसी व्यक्ति पर गोली चलाना या बल प्रयोग करना, तो ये भी कर सकते हैं। और किसी भी ऐसी संरचना को नष्ट कर दे जिसमें हथियारों के भंडार का आश्रय होने के संदेह हो और जहां से हमले किए जाने की संभावना हो, तो इस सबको विशेष ध्यान दिया गया है। ठीक है, और साक्ष्य के लिए बिना वारंट की तलाशी लेना, मतलब वारंट नहीं भी रहेगा फिर भी हम उनका तलाशी ले सकते हैं वहाँ पे। ठीक है, ये छः राज्य है वहाँ पे। चलिए ठीक है, अगर हम बात करते हैं क्या कि सिफारिश हो, तो न्यायमूर्ति वीपी जीवन रेड्डी समिति ने इससे निरस्त करने की सिफारिश की है और द्वितीय एआरसी की पंद्रहवीं रिपोर्ट ने भी इस निरस्त करने की सिफारिश की गई है। चलिए स्वच्छ वायु सर्वेक्षण 2023, तो देखिए पर्यावरण वन एवं जलवायु परिवर्तन मंत्रालय के पहल पहले इसको चालू किया जारी किया जाता है। थीम है कि स्वच्छ वायु के लिए एक साथ, समाज के सभी वर्गों के बीच जागरूकता पैदा करना, नागरिकों को स्वास्थ्य प्रभाव के बारे में सूचित करना, ठीक है, और एन सी ए पी।
सभी के लिए स्वच्छ वायु के लक्ष्य पे प्राप्त करने के लिए किया गया है। इसका परिणाम देखिए, अगर बात करें 131 शहर में तीन समूहों को वर्गीकृत किया गया। देखिए इंदौर, अगर इंदौर बात करें तो इंदौर फर्स्ट शहर पे है, मिलियन प्लस इसमें है लोग। अमरावती में तीन से दस लाख है और परावानु में है तीन लाख से अधिक, तीन लाख से भी कम है। तो याद रखिएगा पहला स्थान किसका है तो इंदौर का, ये स्वच्छ में। ठीक, अब देखिए मूल्यांकन के कुछ मानदंड, ये वाहन उत्सर्जन, सड़क की धूल और बायोमास और नगरपालिका ठोस अपशिष्ट जलाना आदि, ये सब पे क्या है तो इसमें नहीं करना है, ठीक है, ज़्यादा नहीं करना है इसका उपयोग। नेक्स्ट है आपका कि डिजिटल व्यक्तिगत डेटा संरक्षण अधिनियम 2023। तो देखिए अगर हम बात करते हैं कि भारत में कुछ वस्तुओं या सेवाओं की पेशकश करते समय भारत के भीतर और भारत के बाहर भी डिजिटल व्यक्तिगत डेटा को प्रसंस्करण लागू होगा। ठीक, अगर हम बात करें कि डेटा सुरक्षा के लिए सात सिद्धांत की रूपरेखा तैयार की गई है, इसमें से अगर हम बात करें कि के एस पट्टास्वामी केस 2017, सुप्रीम कोर्ट ने निजता को मौलिक अधिकार माना। न्यायमूर्ति कृष्ण श्री कृष्ण समिति ने इस अधिनियम की प्रारंभिक मसौदा प्रस्तावित किया था। तो याद रखिएगा कि अगर हम बात करते हैं क्या कि डिजिटल व्यक्तिगत डेटा संरक्षण अधिनियम को किसने प्रस्तावित किया था, न्यायमूर्ति श्रीकृष्ण समिति ने इस अधिनियम का प्रारंभिक मसौदा प्रस्तावित किया था। नेक्स्ट है कि विभिन्न कानूनों में सुधार, तो भारतीय न्याय संहिता 2023 भारतीय दंड संहिता अठारह सौ साठ का स्थान लेगा। तो यहाँ पे क्वेश्चन आ जाएगा कि भारतीय न्याय संहिता 2023 जो है वो किसका स्थान लेगा, तो भारतीय दंड संहिता अठारह सौ साठ का स्थान लेगा। क्वेश्चन यहाँ से एक क्वेश्चन यहाँ पे बनेंगे। उसके बाद है क्या कि राजद्रोह, आतंकवाद और संगठित अपराधी की नई परिभाषा। नेक्स्ट है कि मॉब लिंचिंग के लिए अलग से दंड निर्देशित करेगा है और 18 साल से कम उम्र के महिलाओं से सामूहिक बलात्कार ये बलात्कार के लिए मौत की सज़ा, इससे पहले यह उम्र 12 वर्ष था। तो ध्यान रखिएगा कि अगर जिस महिला का अगर 18 साल से कम उम्र की महिलाओं के से सामूहिक अगर बलात्कार के लिए तो उसको मौत की सज़ा दी जाएगी। ठीक है, ये बहुत अच्छी खबर है कि कम से कम उसको मौत तो मिलेगी ताकि वो गलत काम ना करे। ठीक है, और इससे पहले यह उम्र कितना था तो 12 वर्ष था, ध्यान रखिएगा। नेक्स्ट है आपका कि शादी के झूठे वादों पर यौन संबंध बनाने पर दंड का प्रावधान किया गया है इसमें। ठीक है, तो विभिन्न कानूनों का सुधार किया गया। नेक्स्ट है आपका कि भारतीय नागरिक सुरक्षा संहिता 2023, तो दंड प्रक्रिया संहिता 1973 का स्थान लेगा। कम से कम सात साल की सजा के लिए फॉरेंसिक जांच अनिवार्य। ठीक है, तो ये ध्यान रखिएगा। नेक्स्ट अगर बात करें कि कम से कम एक सब इंस्पेक्टर के अनुरोध पर आरोपी की मेडिकल जांच। ठीक है, अगर बात करें कि सी आर पी सी पहली बार अठारह सौ बिरासी में अधिनियमित हुआ और बाद में 1898, 1923, 1955 और सी आर पी सी उन्नीस सौ तिहत्तर में संशोधित किया गया। तो याद रखिए पहली बार कब आया था अठारह सौ बिरासी में। ठीक है, ध्यान रखिएगा। नेक्स्ट है कि भारतीय साक्ष्य विधेयक 2023, तो भारतीय साक्ष्य अधिनियम अठारह सौ बहत्तर का स्थान लेगा। ठीक है, और इलेक्ट्रो इलेक्ट् इलेक्ट्रॉनिक या डिजिटल रिकॉर्ड का कानूनी प्रभाव कागजी रिकॉर्ड के समान ही होगा।
इलेक्ट्रॉनिक रूपरेखा दी गई है जिससे इस किसी भी जानकारी को मौखिक साक्ष्य माना जाएगा और एक ही अपराध के लिए एक से अधिक व्यक्तियों के मुकदमा चलाया जाएगा। ठीक है, और डीएनए साक्ष्य का स्वीकृता के लिए विशेष प्रावधान किया गया। नेक्स्ट है कि मुख्य चुनाव आयुक्त और अन्य चुनाव आयुक्त नियुक्त सेवा की शर्तें और कार्यकाल की अवधि विधेयक 2023। अगर हम बात करते हैं क्या चुनाव आयोग, चुनाव आयुक्त की सेवा की शर्तें और व्यवसाय का संचालन अधिनियम उन्नीस सौ इक्यानवे का जगह लेगा और ई सी सी और ई सी की नियुक्त चयन समिति प्रधानमंत्री, लोकसभा में विपक्षी नेता और प्रधानमंत्री द्वारा नामित एक केंद्रीय कैबिनेट मंत्री की सिफारिश पर राष्ट्रपति द्वारा की जाएगी और कैबिनेट सचिव की अध्यक्षता वाली एक खोज समिति चयन समिति के नामों पर एक पैनल विस्तृत करेगी। ठीक है, अगर हम बात करें नोट याद रखिएगा कि इससे पहले अनूप वर्णवाल बनाम यूओआई मामले में सुप्रीम कोर्ट ने घोषणा की थी कि राष्ट्रपति ईसी और सीसी को नियुक्त सलाह समिति के परामर्श के तहत करेंगे, जिसमें प्रधानमंत्री, लोकसभा के विपक्ष के नेता और भारत के मुख्य न्यायाधीश शामिल रहेंगे। ठीक है, अब देखिए अगर हम बात करते हैं कंपनी की श्रेणियाँ। देखिए फ्रेंड्स, अब हम लोग कंपनी की श्रेणियाँ देखते हैं। देखिए फ्रेंड्स, आपको मैं बता रहा हूँ कि देखिए फ्रेंड्स, मैं जो आपको बता रहा हूँ कि ये इंपॉर्टेंट है तो उसे आप जरूर देखिएगा फ्रेंड्स, क्योंकि सभी आपके पॉइंट्स इंपॉर्टेंट नहीं है। वहाँ से क्वेश्चन जहाँ से बन सकते हैं ना वो मैं बता रहा हूँ। बस एक बार वीडियो को जरूर देखिएगा फ्रेंड्स। यहाँ से अगर क्वेश्चन अगर बनने की संभावना होगा तो यहाँ से आप क्वेश्चन आपका गलती नहीं होगा, क्योंकि फ्रेंड्स ये एक साल का पूरा ये करंट अफेयर्स है। ठीक है, तो इसे आप जरूर देखिएगा फ्रेंड्स। चलिए अगर बात करें कि कंपनी की तीन अलग अलग श्रेणियाँ केंद्रीय सार्वजनिक क्षेत्र उद्यम है, अर्थात महारत्न, नवरत्न और मिनी रत्न। तीन कंपनियां में श्रेणियां बांटा गया है, पहला महा-, महारत्न, नवरत्न और मिनी रत्न। अगर बात करते हैं क्या कि तेरह महारत्न कंपनियां हैं और तेरह महारत्न वायल लिमिटेड और तेरहवा जो है वो कौन है, तो क्वेश्चन यहाँ से बन सकता है फ्रेंड्स, ये इंपॉर्टेंट है कि देखिए कि तेरह महारत्न कंपनी है, लेकिन तेरहवा कौन है, तो महारत्न का ऑयल इंडिया लिमिटेड है। ठीक है, तो ये क्वेश्चन यहाँ से पहला क्वेश्चन बन सकता है। दूसरा है कि नवंबर 2023 तक भारत में सोलह नवरत्न कंपनियां हैं। ठीक है, और सोलहवीं नवरत्न कंपनी R I T S limited है। याद रखिएगा, तेरहवा महारत्न कंपनियां oil India limited O I L, ध्यान रखिएगा ऑयल इंडिया लिमिटेड है। ठीक है, अगर हम बात करें क्या कि अब देखिए तेरह तो महारत्न हो गया, लेकिन नवरत्न कितने तो सोलह, तो सोलहवां नवरत्न कंपनियां कौन है, तो यार R I T S limited है। ठीक है, चलिए अगर बात करते हैं कि महारत्न के मानदंड क्या है, तो नवरत्न का दर्जा प्राप्त हो, ठीक है, उसके बाद भारतीय स्टॉक एक्सचेंज पर सूचीबद्ध हो और तीन साल का औसत सालाना टर्नओवर पच्चीस हज़ार करोड़ होना चाहिए और तीन साल के लिए औसत औसत वार्षिक नेटवर्थ निवल मूल्य पंद्रह हज़ार करोड़ होना चाहिए। ठीक है, तो ये ध्यान रखिएगा। चलिए बात करते हैं नवरत्न की कसौटी क्या है, तो मिनी रत्न एक अनुसूची ए का दर्जा प्राप्त हो, पिछले पाँच वर्षों में तीन वर्षों की रेटिंग अच्छी या उत्कृष्ट हो, ठीक है, और छः प्रदर्शक संकेतों का साठ या उससे अधिक का समग्र स्कोर हो।
अब देखिए state of India's birds report 2023, तो देखिए ध्यान से, तो भारतीय वन्यजीव संसाधन और भारतीय प्राणी सर्वेक्षण द्वारा संयुक्त रूप से जारी किया गया है, ये जारी करता है। और पक्षी प्रजातियों की समृद्धि कम हो गई है, ठीक है। अगर हम बात करते हैं क्या कि लंबी दूरी के प्रवासियों में 50% से अधिक का गिरावट आई है, ठीक। और लुप्त प्राय में कौन है? Indian skimmer, black bellied tern. तो क्वेश्चन फ्रेंड्स यहाँ से बन सकते हैं कि लुप्त प्राय की श्रेणी में कौन पक्षी जो हाल ही में लुप्त हो गए हैं, तो याद रखिए इंडियन स्कीमर और ब्लैक बेलिड टर्न, तो ये क्वेश्चन यहाँ से बन सकते हैं। और गंभीर रूप से लुप्त प्राय में कौन है? तो great Indian bustards, Bengal florican और बेयर पोचार्ड, तो ये ध्यान रखिएगा। भारतीय मोर, एशियाई कोयल, रॉक कबूतर आदि प्रजातियां बढ़ी हैं। तो कौन कौन सी प्रजातियां बढ़ी? तो भारतीय मोर, एशियाई कोयल और रॉक कबूतर, ठीक है। चलिए नेक्स्ट है कि अनुसंधान राष्ट्रीय रिसर्च फाउंडेशन अधिनियम 2023, तो विज्ञान एवं प्रौद्योगिकी मंत्रालय के अंतर्गत ये आते हैं और यह विज्ञान और इंजीनियरिंग अनुसंधान बोर्ड अधिनियम 2008 के निरस्त करेगा, ठीक है। नेक्स्ट है कि अनुसंधान नेशनल रिसर्च फाउंडेशन की स्थापना की जाएगी, ठीक। अगर बात करें क्या कि एनआरएफ में प्रधानमंत्री की अध्यक्षता में गवर्निंग बोर्ड होगा और कार्यकारी परिषद की अध्यक्षता में प्रधान प्रधान वैज्ञानिक सलाहकार करेंगे और यह निकाय कार्यान्वयन का कार्य करेगा। नेक्स्ट है आपका कि एनआरएफ के कार्य क्या है? तो अनुसंधान, नवाचार और उद्यमिता के लिए रणनीतिक दिशा प्रदान करने के लिए एक देश का सर्वोच्च निकाय है, ठीक। चलिए इंडिया स्टैक देखते हैं। तो अगर बात करें, यह एप्लीकेशन प्रोग्रामिंग इंटरफेस का एक सेट है जो सरकारों, स्टार्टअप व्यवसायों और डेवलपर्स का एक अद्वितीय डिजिटल बुनियादी ढांचे का उपयोग करने के लिए अनुमति देता है, ठीक है। अगर हम बात करें इसके तीन परतें हैं, पहचान परत है, भुगतान परत है और डेटा परत है, ठीक है। चलिए तो ध्यान रखिए पहचान परत क्या है? तो अद्वितीय आईडी प्रदान करता है, उदाहरण में आधार ई आधार ई हस्ताक्षर। भुगतान परत क्या होता है? भुगतान की अनुमति देना, यानी कि यूपीआई आधार सक्षम भुगतान सेवा। डेटा क्या होता है? तो डेटा को स्वतंत्र रूप से स्थानांतरित करने की अनुमति देना, जैसे डिजी लॉकर, अकाउंट एग्रीगेटर, ठीक है। चलिए अगर हम बात करते हैं क्या कि समान नागरिक संहिता चर्चा में, तो ये इंपॉर्टेंट है फ्रेंड्स, याद रखिए, यहाँ से क्वेश्चन बनेंगे, ध्यान रखिएगा। तो सबसे पहले बात करते हैं कि हाल ही भारत में बाईसवें विधि आयोग का समान नागरिक संहिता पर सुझाव मांगा है, ठीक है। अगर बात करें यूसीसी विवाह, तलाक, विरासत विरासत गोद लेने और उत्तराधिकारी से संबंधित सभी धार्मिक समुदायों के मामले पर लागू होता है। और पुर्तगाली नागरिक संहिता अठारह सौ सड़सठ के रूप में यूसीसी का पालन करने वाला गोवा भारत का एकमात्र राज्य है। तो ये क्वेश्चन बन सकता है कि कौन पालन करने वाला एकमात्र राज्य है? तो भारत, गोवा, ठीक है, जो अठारह सौ सड़सठ में पुर्तगाली नागरिक संहिता आया था तब, ठीक। और इसे राज्य के नीति निषेध सिद्धांत के अनुच्छेद 44 के तहत संवैधानिक अधिकार प्राप्त है।
और लेक्स लो की रिपोर्ट 1840 में सिफारिश की गई कि मुसलमानों और हिंदुओं के व्यक्तिगत कानूनों को संहिताबद्ध नहीं किया जाना चाहिए। और बी एन राव समिति ने एक संहिताबद्ध हिंदू कानून की सिफारिश की है। देखिए, काला सागर अनाज डील, तो रूस हाल ही में संयुक्त राष्ट्र और तुर्कियों के मध्यस्थता में रूस और यूक्रेन के बीच हस्ताक्षरित काला सागर लाभ समझौता पीछे हट गया है। बात करें यह पह, यह पहल काला सागर, ओडेसा, चोर्नोमो चोर्नोमोस्क, यूजनी, पिवेडेनी में तीन प्रमुख यूक्रेनी बंदरगाहों से वाणिज्यिक भोजन और उर्वरकों की अनुमति देती है। यह सौदा 120 दिनों की अवधि के लिए हस्ताक्षरित किया गया था। कितने दिन? तो यहाँ से क्वेश्चन आ सकता है 120 दिन। चलिए, राष्ट्रीय बहुआयामी गरीबी सूचकांक, ये इंपॉर्टेंट है फ्रेंड्स, यहाँ से क्वेश्चन बन सकते हैं। तो एमपीआई एमपीआई के लिए नोडल एजेंसी नीति आयोग ने हाल ही में राष्ट्रीय एमपीआई का दूसरा संस्करण जारी किया। तो क्वेश्चन यहाँ से आ जाएगा कि राष्ट्रीय बहुआयामी गरीबी सूचकांक जो हाल ही में किसने जारी किया था? नीति आयोग। और यह रिपोर्ट राष्ट्रीय पारिवारिक स्वास्थ्य सर्वेक्षण दो हज़ार उन्नीस से इक्कीस के आधार पर तैयार की गई थी। अगर बात करें आयाम क्या है तो इसका, तो स्वस्थ शिक्षा, जीवन स्तर, गरीबी की कुल संख्या अनुपात में भारी गिरावट। ठीक है, दो हज़ार पंद्रह से सोलह में चौबीस दशमलव एट पाँच एट फाइव प्रतिशत से दो हज़ार उन्नीस से इक्कीस में फोर्टीन पॉइंट नाइन सिक्स प्रतिशत हो गई है। तो ध्यान रखिएगा कि अभी वर्तमान में कितना हो गई है, तो चौदह दशमलव नौ छः प्रतिशत। अगर रिपोर्ट की मुख्य बात है, दो हज़ार पंद्रह सोलह और दो हज़ार उन्नीस इक्कीस के बीच में तेरह दशमलव पाँच करोड़ लोग बहुआयामी गरीबी से बाहर निकले। तो कितने लोग? तो तेरह दशमलव पाँच लोग करोड़। ठीक है, नेक्स्ट है कि ग्रामीण क्षेत्रों में गरीबी में बत्तीस दशमलव पाँच नौ प्रतिशत से उन्नीस दशमलव दो आठ प्रतिशत की गिरावट आई है। ठीक, शहरी क्षेत्रों में गरीबी में आठ दशमलव छः पाँच प्रतिशत से पाँच दशमलव दो सात की गिरावट देखने को मिली है। ठीक है, और वर्ष दो हज़ार पंद्रह से दो हज़ार सोलह से दो हज़ार उन्नीस से इक्कीस के बीच में गरीबी की तीव्रता सैंतालीस परसेंट से घटकर चौवालीस परसेंट हो गई है। तो क्वेश्चन ये भी बन सकता है। ठीक है, चलिए नेक्स्ट अगर हम बात करते हैं कि बहुयामी गरीबी वाली जनसंख्या में उच्चतम हिस्सा किसका है, तो ये क्वेश्चन बनेगा। तो उच्चतम हिस्सा बिहार का है, उसका झारखंड, यूपी, मेघालय, उसका एमपी। तो सबसे टॉप पे क्या है, बहुआयामी गरीबी वाली जनसंख्या का उच्चतम हिस्सा किसका है, तो बिहार का है। तो देखिए कौन से गरीबी वाला जनसंख्या का उच्चतम हिस्सा, ठीक है, उत्तम, तो बिहार हो गया, झारखंड, यूपी, मेघालय, एमपी। और बहुआयामी गरीबी के अनुपात में सबसे तेज कमी वाला तो यूपी में, बिहार में, इसमें कमी है यूपी, बिहार, एमपी, उड़ीसा और राजस्थान। तो ये इंपॉर्टेंट ध्यान रखिएगा। केरल की हिस्सेदारी सबसे कम थी और बिहार में पूर्ण अवधि में एमपीआई मूल्य से सबसे तेज कमी आई है। तो सबसे क्वेश्चन यहाँ से बन सकता है कि सबसे तेज कमी किस, कहाँ, किस राज्य को देखी गई, तो बिहार को, ध्यान रखिएगा। उत्पादन से जुड़े प्रोत्साहन योजना 2.0, तो इलेक्ट्रॉनिक्स एवं सूचना प्रौद्योगिकी मंत्रालय द्वारा इसको जारी किया जाता है। ठीक है, और आईटी हार्डवेयर के लिए पीएलआई 2.0 जारी किया गया था, जिसका लक्ष्य खंड में शामिल है laptop, tablet, all in one PC, server और भारत में अल्ट्रा स्मॉल फॉर्म फैक्टर का विनिर्माण विनिर्माण करना। ठीक है, ये प्रोत्साहन अवधि कितनी है, तो छः वर्ष के लिए इसको किया गया।
चलिए अगर हम बात करते हैं ई अपशिष्ट संशोधन नियम 2023, तो पर्यावरण वन एवं जलवायु परिवर्तन मंत्रालय ने ई अपशिष्ट प्रबंधन नियम 2022 को अनु अधिसूचित किया है। यह अधिनियम 1 अप्रैल 2023 से लागू हुआ है। तो याद रखिए यह अधिनियम कब लागू हुआ? तो 1 अप्रैल 2023 से यह लागू हुआ है। चलिए नेक्स्ट, जैविक विविधता संशोधन अधिनियम 2023, तो यह अधिनियम भारत को जैविक विविधता के लिए संयुक्त राष्ट्र सम्मेलन उन्नीस सौ बानवे के उद्देश्य को पूरा करने में मदद करने के लिए लागू किया गया था। तो कब? तो उन्नीस सौ बानवे, ध्यान रखिएगा, इसके तहत लागू किया गया था। और जैविक विविधता पर कन्वेंशन एक अंतर्राष्ट्रीय स्तर पर कानूनी रूप से बाध्यकारी बहुपक्षीय संधि है। ठीक, इसका उद्देश्य है कि जैव विविधता का संरक्षण करना। ठीक, चलिए नेक्स्ट, नेक्स्ट है कि भारत सिक्स जी अलायंस, ये इंपॉर्टेंट है, याद रखिएगा कि दूरसंचार विभाग द्वारा लॉन्च किया गया। उद्देश्य है कि 2030 तक भारत के लिए एक शक्तिशाली बल गुणक के रूप में कार्य करने के लिए सिक्स जी तकनीक को तैनात करना है। और यह एक सहयोगी मंच है जिसमें सार्वजनिक और निजी कंपनियां, शिक्षाविद, अनुसंधान संस्था और मानक विकास संगठन शामिल हैं। अगर बात करें क्या कि T T T T D F योजना यूनिवर्सल सर्विस ऑब्लिगेशन फंड द्वारा शुरू की गई, ये इंपॉर्टेंट है। और याद रखिए डिजिटल कम्युनिकेशन इनोवेशन के तहत स्टार्टअप और M S M E S को स्क्वाल फंड आवंटित किए गए थे। ठीक है, सिक्स जी के बारे में देखते हैं क्या कि इसका फ्रीक्वेंसी उप सिक्स गीगाहर्ट्ज़ और पंचानवे गीगाहर्ट्ज़ से तीन टेराहर्ट्ज़ की स्पीड यानी कि एक हज़ार एम बी पी एस होगी। तो ये इंपॉर्टेंट है। ये इसका जो एक सेकेंड में जो होगा ना फ्रेंड्स, वो एक हज़ार G B G B P S तक होगी स्पीड। ठीक है, तो ध्यान रखिएगा। और विलंबता होगी एक मिली सेकेंड होगा। चलिए वन्य जीव संरक्षण संशोधन नियम 2022, ये भी इंपॉर्टेंट है, ध्यान से सुनिएगा। अगर हम बात करते हैं क्या हम कि वन्यजीव संरक्षण अधिनियम उन्नीस सौ बहत्तर को दो हज़ार बाईस के में संशोधन किया गया और यह अधिनियम अप्रैल दो हज़ार तेईस में लागू हुआ था। तो क्वेश्चन यहाँ से आ सकता है कि वन्यजीव संरक्षण अधिनियम कब आया था? उन्नीस सौ बहत्तर में, लेकिन संशोधन कब किया गया? दो हज़ार बाईस में, लेकिन यह लागू कब हुआ था? अप्रैल दो हज़ार तेईस में। ठीक, और वन्य जीवों और वनस्पतियों की लुप्त प्राय प्रजातियों के अंतर्राष्ट्रीय व्यापक पर अभिसमय के प्रावधानों को लागू करने के लिए नया अध्याय भी जोड़ा गया है। बात करते क्या कि सामान्य उल्लंघन के लिए जुर्माने की अधिकतम राशि पच्चीस हज़ार रुपये से बढ़ाकर एक लाख तथा विशेष रूप से संरक्षित जीवों के लिए न्यूनतम जुर्माना दस हज़ार रुपये से बढ़ाकर पच्चीस हज़ार रुपये तक कर दिया गया। तो ये याद रखिए, ये इंपॉर्टेंट है कि अगर हम लोग जीव जंतु के साथ अगर कोई जुर्माना उल्लंघन करते हैं तो विशेष प्रकार के जो जीव जंतु होते हैं, विशेष रूप से सुरक्षित जो संरक्षित जीवों के लिए न्यूनतम जो जुर्माना है दस हज़ार से बढ़ाकर पच्चीस हज़ार कर दिया है और सामान्य उल्लंघन के लिए जुर्माने का अधिकतम राशि जो पच्चीस हज़ार रुपये से एक लाख कर दिया। तो ये क्वेश्चन यहाँ से बन सकते हैं। ठीक है, और कैपिट जीवों का वन उत्पादों को सौंपने के लिए नई धारा बयालीस ए जोड़ा गया है।
ठीक है, चलिए नेक्स्ट, डब्ल्यू एच ओ की महामारी संधि। तो डब्ल्यू एच ओ ने महामारी से निपटने के लिए एक फरवरी दो हज़ार तेईस को महामारी संधि के जीरो ड्राफ्ट प्रकाशित किया है। तो कब किया है? तो एक फरवरी दो हज़ार तेईस को। तो जीरो ड्राफ्ट किसने प्रकाशित किया? तो डब्ल्यू एच ओ ने। और इसका उद्देश्य है कि महामारी से निपटने के लिए जरूरी सामग्री की आपूर्ति की सुनिश्चित करना। वर्ष दो हज़ार बाईस में जी सी ओ टू उत्सर्जन रिपोर्ट। तो देखिए अगर हम बात करते हैं कि अंतर्राष्ट्रीय ऊर्जा एजेंसी ने वर्ष दो हज़ार बाईस में सी ओ टू उत्सर्जन की रिपोर्ट जारी किया है और सी ओ टू उत्सर्जन में जीरो पॉइंट नाइन प्रतिशत या thirty six point eight gigaton से अधिक की नई ऊंचाई पर पहुंच गया है। और यह रिपोर्ट दो हज़ार बाईस में ग्रीन हाउस गैस उत्सर्जन की पूरी तस्वीर प्रस्तुत करती है। ठीक है, और स्वच्छ ऊर्जा प्रौद्योगिकियों की अतिरिक्त 550 मिलियन टन सी ओ टू उत्सर्जन को रोकने में मदद की है। अब नेक्स्ट है आपका कि ऑनलाइन गेमिंग ड्राफ्ट नियम। तो देखिए इलेक्ट्रॉनिक और सूचना प्रौद्योगिकी मंत्रालय ऑनलाइन गेमिंग को आईटी नियम दो हज़ार इक्कीस के तहत लगाएगा। ठीक है, और इसमें देखिए फ्रेंड्स क्या किया जाएगा कि अगर हम बात करते हैं कि ऑनलाइन गेमिंग कंपनियों के सट्टेबाजी में शामिल होने की अनुमति नहीं दी जाएगी और ऑनलाइन गेम्स को स्वनियामक निकाय के साथ पंजीकरण करना होगा और ऑनलाइन गेमिंग में प्रवेश स्तर पर भुगतान की जाने वाली राशि पर 28% जीएसटी है। तो ये इंपॉर्टेंट है कि कितना परसेंट जीएसटी लगेगा, तो 28%। ठीक है, चलिए राष्ट्रीय दल का दर्जा। तो निर्वाचन आयोग ने राजनीतिक दलों के प्रदर्शन की समीक्षा के आधार पर निम्न राजनीतिक दलों का राष्ट्रीय दल का दर्जा का योग्य पाया है। तो देखिए फ्रेंड्स ये छह दल है, उनको याद रखिएगा। पहला है भारतीय जनता पार्टी, दूसरा है भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस, तीसरा है भारतीय कम्युनिस्ट पार्टी यानी कि मार्क्सवादी, चौथा है बहुजन समाज पार्टी, पांचवा है नेशनल पीपुल्स पार्टी, छठा है छठा है आम आदमी पार्टी। तो याद रखिए ये जितने भी है ये सभी जो है फ्रेंड्स आपके एक राष्ट्रीय दल का दर्जा का योग्य पाया है। ये छः याद रखिएगा, छः का नाम। नेक्स्ट राष्ट्रीय दलों के रूप में मान्यता के लिए एक दर्शाया गया है। ठीक है, अगर हम बात करते हैं क्या कि यदि कोई दल कम से कम चार राज्यों में राज्य स्तरीय दल के रूप में मान्यता प्राप्त हो, दूसरा कि यदि उसे लोकसभा चुनाव में दो प्रतिशत सीटें प्राप्त होते हो तथा यह सदस्य तीन विभिन्न राज्यों से चुने जाते हो। ठीक है, नेक्स्ट है कि यदि वह लोकसभा या विधानसभा के आम चुनाव चार अथवा चार से अधिक राज्यों में वैध मतों का छः प्रतिशत मत प्राप्त करता है तथा इसके साथ वह किसी राज्य या राज्य या राज्यों को लोकसभा में चार सीटें प्राप्त करता है, तब उसको मान्यता दी जाएगी। ठीक है, चलिए नेक्स्ट है आपका कि सिनेमेटोग्राफ संशोधन विधेयक 2023। तो देखिए ध्यान से इसको हम लोग देखते हैं फ्रेंड्स। तो चलिए अगर हम बात करते हैं क्या कि यह सिनेमेटोग्राफ अधिनियम उन्नीस सौ बावन का संशोधन करता है, में संशोधन करता है उन्नीस सौ बावन में। ठीक है, अगर हम बात करें यह विधेयक प्रदर्शन के लिए फिल्मों को प्रमाणित करने के लिए फिल्म प्रमाणन बोर्ड का गठन करता है। ठीक, और टेलीविज़न अन्य मीडिया के लिए अलग प्रमाण पत्र है। ठीक, अगर हम बात करते हैं क्या कि फिल्म उद्योग को और बढ़ावा देने के लिए पायरेसी की समस्या से निपटने के लिए संसद ने सिनेमेटोग्राफ बिल दो हज़ार तेईस पारित किया था। किसने पास पेश किया? तो संसद ने। क्या? तो याद रखिएगा कि सिनेमेटोग्राफ बिल पारित किया दो हज़ार तेईस। प्रत्येक दस वर्ष में फिल्म का नवीकरणीय करने का आवश्यकता समाप्त कर दी गई है और फिल्मों को उम्र के आधार पर प्रमाणित करने का प्रावधान किया गया है।
नेक्स्ट देखिए भारत में मिलेट्स मोटा अनाज योजना, ये भी इंपॉर्टेंट है, ये ध्यान रखिएगा कि राष्ट्रीय बाजार बाजरा वर्ष 2018 भारतीय बाजरा अनुसंधान संस्था हैदराबाद नोडल एजेंसी है, तो ये इंपॉर्टेंट है, कहाँ है तो हैदराबाद नोडल एजेंसी। भारत के अनुसंधान अनुरोध पर 2023 को अंतर्राष्ट्रीय बाजरा वर्ष के रूप में घोषित, ये इंपॉर्टेंट है कि भारत के अनुरोध पर 2023 के को अंतर्राष्ट्रीय बाजरा वर्ष के रूप में चुना गया है। उत्पादक में अग्रणी राज्य है राजस्थान, कर्नाटक, महाराष्ट्र, ये भी इंपॉर्टेंट है। और याद रखिएगा इसमें कुछ पहल ध्यान रखिएगा कि बाजरा पर अनुसंधान और जागरूकता पर केंद्रित है। बाजरा का मुख्य धारा में लाने के लिए प्रतिदिन सात प्रतिपादित सात सूत्र है, ठीक। नेक्स्ट है कि ट्रिपल थ्रेट रिपोर्ट, तो देखिए यह रिपोर्ट यूनिसेफ द्वारा जारी की गई है। इंपॉर्टेंट है कि यूनिसेफ द्वारा जारी किया गया और यह दुनिया का सबसे अधिक प्रभावित देशों में जल असुरक्षा को बढ़ाने का प्रमुख कारक का प्रकाश डालती है। ट्रिपल थ्रेट रिपोर्ट, यूनिसेफ की ट्रिपल थ्रेट रिपोर्ट को जल जल असुरक्षा से संबंधित तीन खतरों पर चर्चा की गई है, अपर्याप्त जल, स्वच्छता और असुरक्षित वास, ठीक है। और विश्व स्तर पर 600 मिलियन बच्चे अभी भी सुरक्षित पेयजल और स्वच्छता तक पहुंच नहीं या बिल्कुल भी पहुंच न होने के से स्वास्थ्य संबंधित समस्याओं का सामना कर रहे हैं। और असुरक्षित वास के कारण प्रत्येक तीन वर्ष से कम आयु के चार लाख बच्चों की मौत हो जाती है, तो ये भी इंपॉर्टेंट है। अंतर्राज्यीय जल विवाद, तो अंतर्राज्यीय नदी जल विवाद जो है वो अधिनियम उन्नीस सौ छप्पन में आया था, वह कृष्णा जल विवाद, तो ये क्वेश्चन यहाँ से बन सकता है कि अंतर्राज्यीय नदी जल विवाद ये कब आया था, उन्नीस सौ छप्पन, नाइनटीन फिफ्टी सिक्स में आया था। और देखिए कृष्णा जल विवाद किन किन राज्यों के बीच में, तो आंध्र प्रदेश, कर्नाटक, महाराष्ट्र और तेलंगाना। तो क्वेश्चन आ सकता है कि कृष्णा जल विवाद ये किन राज्यों में नहीं है, तो आंध्र प्रदेश में है, कर्नाटक से है, महाराष्ट्र से है, तेलंगाना से। अब जो नहीं है तो नहीं होगा, ठीक है। और गोदावरी जल विवाद ये आंध्र प्रदेश, कर्नाटक, महाराष्ट्र और मध्य प्रदेश। देखिए इसमें भी आंध्र प्रदेश, इसमें भी आंध्र, कर्नाटक, कर्नाटक, महाराष्ट्र, महाराष्ट्र, इसमें मध्य प्रदेश और उड़ीसा अलग है, इसमें बस तेलंगाना, ध्यान रखिएगा इसको, ठीक है। तो कृष्णा जल विवाद और गोदावरी जल विवाद। नेक्स्ट है कि राष्ट्रीय क्वांटम मिशन, तो केंद्रीय मंत्रिमंडल ने छः हज़ार तीन दशमलव छः पाँच करोड़ रुपए की कुल लागत के साथ वर्ष दो हज़ार तेईस चौबीस से तीस इकतीस तक के लिए इस मिशन को मंजूरी दी है, ठीक है। और इसका उद्देश्य है कि क्वांटम प्रौद्योगिकी के विकास को बढ़ावा देना, सटीक समय के लिए परमाणु प्रणालियों को परमाणु घड़ियों में उच्च संवेदनशीलता वाले मैग्नोमीटर विकसित करना और दवा डिजाइन, अंतरिक्ष बैंकिंग, सुरक्षा, स्वास्थ्य, वित्त, ऊर्जा आदि का उद्देश्य है इसका, ठीक है। अब देखिए पंचायत विकास सूचकांक देखते हैं, तो इसे पंचायती राज मंत्रालय द्वारा जा, ने जारी किया, ये इंपॉर्टेंट है, ठीक है। और जो सतत विकास लक्ष्यों के स्थानीयकरण को प्राप्त करने के पंचायतों को प्रदर्शन को मापता है, ठीक। अगर हम बात करें कि एसडीजी के स्थानीयकरण से संबंधित विषय गरीबी मुक्त और उन्नत आजीविका, स्वस्थ गांव, बल बाल सुलभ गांव, जल पर्याप्त गांव, स्वच्छ और हरित गांव, आत्मनिर्भर बुनियादी ढांचा, सामाजिक रूप से न्याय संगत एवं सुरक्षित गांव, सुशासन तथा महिला की अनुकूल गांव शामिल है, ठीक है।
और स्कोर के आधार पर पंचायती के चार श्रेणी में बांटा गया। ए है पचहत्तर से नब्बे प्रतिशत, बी है साठ से पचहत्तर प्रतिशत, सी है चालीस से साठ प्रतिशत और डी है चालीस से कम। लिथियम आयन बैटरी ये इंपॉर्टेंट है फ्रेंड्स, ये वीवीआई कर लीजिएगा, हाल ही में अभी इसको खोजा गया था तो ये आप लोग के लिए इंपॉर्टेंट है। लिथियम लिथियम आयन बैटरी। देखिए जम्मू कश्मीर के रियासी जिले में 5.9 मिलियन टन लिथियम भंडार की खोज की गई, ये इंपॉर्टेंट है, ध्यान रखिएगा। कि विविध अनुप्रयोग इसकी उपयोगिता के कारण इसे सफ़ेद सोना कहा जाता था। याद रखिएगा कि लिथियम को हम लोग क्या कहते हैं, तो सफ़ेद सोना के नाम से जानते हैं। ये दूसरा क्वेश्चन, जैसे लिथियम आयन बैटरी, पवन टरबाइन, सौर पैनल, इलेक्ट्रिक वाहनों में सेलफोन, कंप्यूटर इत्यादि में इसका उपयोग किया जाता है। हाल ही में लिथियम आयन बैटरी के सह निर्माता और नोबेल पुरस्कार विजेता जो वैनिस्टर गुडिनफ का सौ वर्ष की आयु में क्या हो गया, इनका निधन हो गया। तो ये क्वेश्चन इंपॉर्टेंट है कि लिथियम आयन बैटरी के जो निर्माता है और वो नोबेल पुरस्कार उनको दो हज़ार उन्नीस में मिला था, उनका नाम क्या है, तो उनका नाम है वैनिस्टर गुडेनिफ। याद रखिएगा, फादर ऑफ लिथियम बैटरी कहा जाता है इन्हें। याद रखिएगा वैनिस्टर गुडेनिफ का सौ वर्ष की आयु में इनका निधन हो गया। यहाँ से क्वेश्चन ये बनेगा। और सामान्य कैथोड सामग्री में lithium cobalt oxide, lithium manganese oxide और लिथियम आयरन फॉस्फेट शामिल है। तो देखिए फ्रेंड्स, अगर क्वेश्चन पूछना होगा तो यहाँ से पूछ सकता है कि बताइए क्या कि लिथियम कोबाल्ट ऑक्साइड का फॉर्मूला क्या है, तो L I C O three O two, ध्यान रखिएगा। पूछ सकता है कि लिथियम मैग्नीज ऑक्साइड का फॉर्मूला क्या है, तो L L I M N two O four, और लिथियम आयरन का है तो L I F E P O four, इसका फॉर्मूला ध्यान रखिएगा। एक राष्ट्र एक चुनाव, ये भी इंपॉर्टेंट है, ध्यान रखिएगा। वन नेशन वन इलेक्शन, याद रखिएगा किसने ये जारी किया था कि व्यवहारकर्ता की जांच करने के लिए पूर्व राष्ट्रपति श्री रामनाथ कोविंद की अध्यक्षता में कानून मंत्रालय द्वारा एक उच्च स्तरीय संसदीय समिति का गठन किया गया था। तो ध्यान रखिएगा ये कानून मंत्रालय के द्वारा जारी किया गया था। और याद रखिएगा इसको इसको जारी किसने किया था, तो याद रखिएगा राष्ट्रपति श्री रामनाथ कोविंद की अध्यक्षता में, ठीक है, और उन्हीं की अध्यक्षता में वन नेशन वन इलेक्शन, तो इसको जारी किया था किसने, तो राष्ट्रपति की अध्यक्षता में इसको जारी किया गया था। तो कौन राष्ट्रपति, हमारे पूर्व राष्ट्रपति श्री रामनाथ कोविंद। तो यहाँ से क्वेश्चन एक बन सकते हैं फिर, ठीक है। अध्यक्षता कानून मंत्रालय द्वारा उच्च स्तरीय आठ सदस्यीय समिति का गठन किया गया था, ठीक है। अन्य सदस्य ध्यान रखिएगा, इसको एक बार देख लीजिए कौन अन्य सदस्य। चलिए नेक्स्ट देखते हैं क्या कि अगर हम बात करते हैं क्या कि वन नेशन वन इलेक्शन के लिए आवश्यक परिवर्तन, अनुच्छेद तिरासी तो संसद के सदनों की अवधि, अनुच्छेद पचासी राष्ट्रपति द्वारा लोकसभा का विघटन, और अनुच्छेद एक सौ बहत्तर तो राज्य विधानमंडल की अवधि, और अनुच्छेद तीन सौ छप्पन में संवैधानिक आपातकाल, ठीक है। तो ये याद रखिएगा, अनुच्छेद याद रखिएगा, इंपॉर्टेंट है। और लोक प्रतिनिधित्व अधिनियम उन्नीस सौ इक्यावन अधिनियम के कई प्रावधान विधि आयोग की एक सौ सत्तरवीं और दो सौ पच्चीसवीं report one nation one election के पक्ष में थी। चलिए नेक्स्ट है कि राष्ट्रीय विदेश नीति 2023।
तो देखिए फ्रेंड्स, इसको जारी कौन किया था? तो राष्ट्रीय विदेश नीति को जारी किया गया था फ्रेंड्स, ध्यान रखिएगा, वाणिज्य और उद्योग मंत्रालय के द्वारा इसको जारी किया गया था। कब जारी किया गया था? एक अप्रैल दो हज़ार तेईस को जारी किया गया था। इसका उद्देश्य है कि दो हज़ार तेईस तक, दो हज़ार तीस तक वस्तुओं और सेवाओं के निर्यात के लिए दो ट्रिलियन डॉलर का लक्ष्य। तो ये इंपॉर्टेंट है कि कब तक लक्ष्य रखा गया था, दो हज़ार तीस तक ये लक्ष्य रखा गया, ठीक है। चलिए अगर हम बात करते हैं क्या कि विशेष एक मुफ्त माफ़ी योजना का शुभारंभ किया जाएगा, ई कॉमर्स निर्यात की सुविधा प्रदान करना और जिलों से निर्यात को बढ़ावा देना। और निर्यात उत्कृष्ट में चार नए शहर फरीदाबाद, मिर्जापुर, मुरादाबाद और वाराणसी बनाए जाएंगे। अगर हम बात करते हैं कि न्यूनतम समर्थन मूल्य, इसको अगर हम बात करें सबसे पहले उन्नीस सौ छियासठ सड़सठ में केंद्र सरकार द्वारा पेश किया गया था, ठीक है। और बुआई की शुरुआत में कृषि लागत और मूल्य आयोग की सिफारिशों पर आर्थिक मामलों की कैबिनेट समिति द्वारा एमएसपी का वाणिज्यीकरण किया गया था। अगर बात करें कि 22 अनिवार्य फसलों के लिए एमएसपी और गन्ने के लिए उचित मूल्य की घोषणा की गई है। अगर बात करें कुछ फसलों के लिए एमएसपी, तो बात करें कि धान का जो क्विंटल प्रति क्विंटल किया गया था इक्कीस सौ तिरासी रुपया, कपास के लिए छियासठ सौ बीस रुपया, मक्का के लिए बीस सौ नब्बे रुपया और गेहूं के लिए बाईस सौ पचहत्तर रुपया। यानी कि धान के लिए जो एक क्विंटल का दाम किया गया था two thousand one hundred eighty three rupees, कपास के लिए किया गया था सिक्स थाउजेंड सिक्स हंड्रेड ट्वेंटी और मक्का के लिए टू थाउजेंड नाइन्टी और गेहूं के लिए two thousand two hundred seventy five पर क्विंटल इसका किया गया था मूल्य। तो ये ध्यान रखिएगा ये चारों का, ठीक है। चलिए नेक्स्ट अगर हम बात करते हैं क्या कि हाथी परियोजना चर्चा में, तो ये भी इंपॉर्टेंट है। तो उन्नीस सौ बानवे में यह लॉन्च किया, तो क्वेश्चन आया कि हाथी परियोजना कब लॉन्च किया, तो उन्नीस सौ बानवे में किया गया। वर्तमान में तैंतीस हाथी रिजर्व और डेढ़ सौ हाथी गलियारे हैं। हाथी जनगणना दो हज़ार सत्रह में कुल हाथियों की संख्या कितनी है, तो याद रखिएगा कि उनतीस हज़ार नौ सौ चौंसठ यानी कि twenty nine twenty nine thousand nine hundred sixty four है अभी दो हज़ार सत्रह। तो याद रखिएगा कि किस ये दो हज़ार सत्रह की जनगणना के अनुसार कुल हाथियों की संख्या कितनी है, तो उनतीस हज़ार नौ सौ चौंसठ। और कर्नाटक प्रथम स्थान है हाथियों की श्रेणी में, इसमें यहाँ पे छः हज़ार उनचास हाथियाँ हैं, तो ध्यान रखिएगा, ठीक है। और देखिए फ्रेंड्स, आपके वन संरक्षण अधिनियम जो आपके यहाँ से क्वेश्चन बनते हैं कि बाघ की संख्या कितनी है या कोई भी अगर इससे रिलेटेड जो क्वेश्चन है आपके वन से, तो मैं इसका वीडियो आपके PCS Maker चैनल पे अपलोड कर दिया हूँ फ्रेंड्स, प्लीज़ आप उसे जाके देखिएगा। आपका एक एक पॉइंट लगभग जो भी आपके इंपॉर्टेंट है। देखिए फ्रेंड्स, आप लोग कमेंट करते हैं सर इंपॉर्टेंट, अरे इंपॉर्टेंट आपका सभी, आप एग्जाम में कहीं से भी क्वेश्चन आ सकता है, तो प्लीज़ आप देखिए, आप देखिएगा कि आप लोगों को पढ़ना ही पड़ेगा क्योंकि पढ़ने वाले बहुत सारे हैं, तो वो लोग मेहनत कर भी रहे होंगे, तो प्लीज़ आप लोग जरूर देखिए और शुरू से लेकर अंत तक वीडियो देखिए फ्रेंड्स। आप लोगों के लिए मैं बनाता हूँ, इतना मेहनत करता हूँ, तो आप लोग देखते देखिए, क्योंकि देखिए और लाइक कीजिए वीडियो को और कमेंट करके बताइए वीडियो कैसा लगा फ्रेंड्स, ठीक है। तो कमेंट करके बताइएगा कि ये बहुत ही अच्छा वीडियो है आपके एग्जाम पॉइंट से, ठीक। चलिए अगर बात करें कि हाथी में सबसे टॉप पे कौन सा राज्य है, तो कर्नाटक है, ठीक है।
छः हज़ार उनचास हाथी है। कर्नाटक वन विभाग द्वारा हाथी गणना 2023 के अनुसार कर्नाटक में हाथियों की संख्या कितनी है? तो अभी वर्तमान में देखिए फ्रेंड्स, ये 2017 का डेटा था, लेकिन 2023 के अनुसार ये six thousand three hundred ninety five यानी कि तिरसठ सौ पंचानवे हाथी हो गई है, ठीक है। और बांदीपुर टाइगर रिजर्व में हाथियों की संख्या सबसे ज़्यादा है। तो देखिए अब कर्नाटक, ये जो कर्नाटक में प्रथम स्थान है, कर्नाटक बांदीपुर टाइगर रिजर्व में हाथियों की संख्या क्या है? तो सबसे अधिक। किस टाइगर रिजर्व में? तो बांदीपुर टाइगर रिजर्व में, ध्यान रखिएगा। और हाथी भारत की प्राकृतिक विरासत पशु है। तो क्वेश्चन आएगा कि भारत का प्राकृतिक विरासत पशु कौन है? तो हाथी है, ठीक। चलिए आगे देखते हैं क्या कि अगर हम बात करते हैं क्या कि भारतीय हाथी का वैज्ञानिक नाम, ये क्वेश्चन यहाँ से बन सकता है कि भारतीय हाथी का वैज्ञानिक नाम क्या है? तो एलिफस मैक्सिमस, ठीक है। और आई you C N की लाल सूची में संकटग्रस्त है और सीटे सीटेस में परिशिष्ट दो पे है और वन्य संरक्षण अधिनियम उन्नीस सौ बहत्तर अनुसूची एक के तहत ये प्रावधान है। चलिए फ्रेंड्स, ये इंपॉर्टेंट है आयुष्मान भारत योजना, ये बहुत इंपॉर्टेंट है, इसको देखिएगा ध्यान से। अगर बात करते हैं इसको लॉन्च कब किया गया, तो 23 दिसंबर 2018 को यहाँ से ये क्वेश्चन बनेंगे। और देखिए फ्रेंड्स, आपके योजना से रिलेटेड जितने भी क्वेश्चन मैं अपलोड कर दिया तो उसे भी आप लोग जाके जरूर देखिएगा। तो इसे प्रधानमंत्री जन आरोग्य योजना के रूप में भी जाना जाता है और इसे 23 सितंबर 2018 को लॉन्च किया गया। देखिए अब इसमें विशेषता क्या है, आपको आयुष्मान भारत कार्ड का मतलब क्या होता है आप समझते हैं। देखिए तो देखिए प्रति परिवार कवरेज 5 लाख रुपया पर वर्ष, मतलब एक जो जितने भी व्यक्ति है, मतलब कि अगर आप अगर घर में अगर 4 सदस्य है तो सभी परिवार के पास अगर कार्ड है तो प्रत्येक व्यक्ति को 5 लाख रुपया एक वर्ष के लिए प्रोवाइड किया जाएगा। अगर आप बीमार होते हैं तो आप कोई भी गवर्नमेंट या हॉस्पिटल में जाइए तो वहाँ पे आपको ये कार्ड देने से आपको पैसा रिलीफ होता है, तो ये बहुत अच्छी बात है। चलिए, अस्पताल में भर्ती होने से पहले एक्सप्रेस कवरेज 3 दिन तक, ठीक है, और अस्पताल में भर्ती होने के बाद खर्च का कवरेज 15 दिनों तक, और कुल परिवार जो है वह 10 करोड़ प्लस, ठीक है। अगर बात करें फीडिंग की तो सामान्य राज्यों के लिए छः साठ अनुपात चालीस, पूर्वोत्तर राज्यों और हिमालयी राज्यों के लिए नब्बे अनुपात दस है, ठीक। और लाभार्थियों के लिए निवारक प्रोत्साहन और उपचारात्मक स्वास्थ्य हस्तक्षेप को बढ़ावा देना और स्वास्थ्य देखभाल की गुणवत्ता और दक्षता बढ़ाने के लिए सार्वभौमिक स्वास्थ्य देखभाल प्राप्त करने के लिए, ठीक। अगर बात करें एम एस स्वामीनाथन, ये देखिए फ्रेंड्स आपके एग्जाम पॉइंट से बहुत इंपॉर्टेंट, मैं ऑलरेडी पहले से वीवीआई लिख दिया हूँ और ये बहुत इंपॉर्टेंट है, इसे ध्यान से देखिएगा। अगर देखिए अगर इनके बारे में क्वेश्चन, इनका भी हाल ही में देहांत हुआ है या डेथ हुआ है इनका, तो इससे क्वेश्चन बनेंगे, ठीक है। तो सबसे पहले याद रखिएगा कि इनका जन्म कब हुआ, तो 7 अगस्त 1925 को, इनका निधन हुआ 28 सितंबर 2023 को। क्वेश्चन यहाँ से ये बन सकते हैं। दूसरा क्वेश्चन कि भारत में हरित क्रांति का जनक के रूप में जाना जाता है एम एस स्वामीनाथन, ठीक है। अब देखिए भारतीय कृषि अनुसंधान संस्था के निदेशक कब तक रहे, उन्नीस सौ इकसठ से उन्नीस सौ बहत्तर तक, इंपॉर्टेंट तो नहीं है, आगे देखते हैं। भारतीय कृषि अनुसंधान परिषद के महानिदेशक उन्नीस सौ बहत्तर से उन्नीस सौ उनासी।
कृषि मंत्रालय के प्रधान सचिव उन्नीस सौ नवासी से उन्नीस सौ अस्सी, ठीक है। ये आपका इंपॉर्टेंट है कि अंतर्राष्ट्रीय चावल अनुसंधान संस्था के महानिदेशक के रूप में नियुक्त कब किए गए थे, तो 1982 में। और राष्ट्रीय किसान आयोग के अध्यक्ष कब बने, तो 2004 में। और राज्यसभा में संसद सदस्य के रूप में कार्य किए तो 2007 से लेकर 2013 तक। लेकिन फ्रेंड्स ये आपका इंपॉर्टेंट है पुरस्कार जो रैमन मैग्सेसे पुरस्कार उन्नीस सौ इकहत्तर में इनको दिया गया और अल्बर्ट आइंस्टीन विश्व विज्ञान पुरस्कार 1986 में इनको दिया गया। ये भी इंपॉर्टेंट है कि प्रथम विश्व खाद्य पुरस्कार के विजेता है, ये प्रथम विश्व खाद्य जो इनको ही दिया गया था 1987 में। यूएनडीपी यूएनडीपी ससाकावा पर्यावरण पुरस्कार 1994 में, यूनेस्को महात्मा गांधी स्वर्ण पदक उन्नीस सौ निन्यानवे में और Franklin D Roosevelt for freedom medal 2000 में इनको दिया गया था। राष्ट्रीय स्तर पर सम्मान हम लोग ये इंपॉर्टेंट है, एस एस भटनागर पुरस्कार इनको उन्नीस सौ इकसठ में दिया गया, पद्मश्री उन्नीस सौ सड़सठ में, पद्म भूषण उन्नीस सौ बहत्तर में, पद्म विभूषण उन्नीस सौ नवासी में और शांति निःशस्त्रीकरण और विकास के लिए इंदिरा गांधी पुरस्कार उन्नीस सौ निन्यानवे में इनको दिया गया, ठीक है। और देखिए फ्रेंड्स ये सबसे इंपॉर्टेंट हमारा पॉइंट है भारत का नया संसद भवन। यहाँ से आपके क्वेश्चन एग्जाम में आए थे और यहाँ पे क्वेश्चन बनने की ज़्यादा ज़्यादा संभावना है, पूरी पूरी संभावना है यहाँ से क्वेश्चन, तो देखिएगा। अगर बात करते हैं कि प्रधानमंत्री श्री नरेंद्र मोदी ने 28 मई 2023 को नवनिर्मित संसद भवन का उद्घाटन किया, तो कब, तो 28 मई 2023 को, ठीक है। और इसका नींव कब रखा गया था, 10 दिसंबर 2020 को इस नए संसद भवन की आधारशिला प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी ने रखी थी। तो याद रखिए रखी कब गई थी, 10 दिसंबर 2020 को, 10 दूना बीस ऐसे याद रखिए, 10 दिसंबर 2020 को। और इसको उद्घाटन कब किया गया था, 28 मई 2023 को, ठीक। चलिए अगर बात करें कि नए संसद भवन के उद्घाटन के अवसर पर पचहत्तर रुपये का सिक्का लॉन्च किया गया, ये क्वेश्चन बहुत इंपॉर्टेंट है, ठीक। चलिए नेक्स्ट, भारत की सेंट्रल विस्टा पुनर्विकास परियोजना के हिस्से के रूप में नई दिल्ली में नए संसद भवन का निर्माण किया गया। तो ये क्वेश्चन आएगा, ये क्वेश्चन आया था कि भारत की सेंट्रल विस्टा पुनर्विकास परियोजना के हिस्से के रूप में नई दिल्ली में नए संसद भवन का निर्माण किया गया है। अगर बात करें क्या कि आर्किटेक्ट बिमल पटेल द्वारा डिजाइन किए गए नए संसद भवन का निर्माण टाटा प्रोजेक्ट द्वारा लिमिटेड द्वारा शुरू किया गया था। तो क्वेश्चन यहाँ से आएगा कि ये जो डिजाइन किसके किया गया तो आर्किटेक्ट बिमल पटेल के द्वारा, लेकिन इसका निर्माण में संसद भवन का निर्माण किसने किया था, टाटा प्रोजेक्ट ने किया। अब देखिए नए संसद भवन की विशेषताएं की बात करते हैं तो इसका आधार त्रिकोणीय है, ठीक है। नए संसद भवन में छह द्वार है, गज द्वार, अश्व द्वार, शार्दुला द्वार, हमसा द्वार, गरुड़ द्वार और मकर द्वार। ये द्वार याद रखिएगा, छह द्वार। संसद भवन में राजस्थान से लाए गए ग्रेनाइट और बलुआ पत्थर का प्रयोग किया गया है, ये भी इंपॉर्टेंट है। संसद भवन की छत पर राष्ट्रीय प्रतीक का निर्माण किया गया है, ठीक है। और राष्ट्रीय प्रतीक कांस्य से बना और इसका कुल वजन है पंचानवे सौ किलोग्राम तथा इसकी ऊंचाई कितनी है, सिक्स पॉइंट फाइव मीटर है। यहाँ से क्वेश्चन फ्रेंड्स आया था, बहुत इंपॉर्टेंट है कि नई संसद भवन में लोकसभा के सीट कितना है? एट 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 और राज्यसभा कक्ष में है तीन सौ चौरासी, थ्री एट फोर, ठीक है। टोटल है आठ सौ अठासी, लेकिन राज्यसभा में कितना है? तीन सौ चौरासी बैठने की व्यवस्था है और कुल मिलाकर जो है बारह सौ बहत्तर सीट है। तो ध्यान रखिएगा कि लोकसभा में आठ सौ अठासी सीट है और राज्यसभा में तीन सौ चौरासी है। टोटल कितनी है ये भी आया था बारह सौ बहत्तर, one thousand two hundred seventy two seat है। अगर बात करते हैं क्या कि प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी ने संसद में नंदी के साथ पवित्र जो संगोल, संगोल की स्थापना की है, सॉरी पवित्र सेंगोल की स्थापना की है और सेंगोल को हिंदी में राजदंड कहा जाता है। तो क्वेश्चन आ सकता है कि सेंगोल को हिंदी में क्या कहते हैं? तो राजदंड कहा जाता है और इसका इस्तेमाल चोल साम्राज्य में होता था, ठीक है। तो याद रखिएगा कि जो अभी हाल ही में जो चर्चा में सेंगोल है, इसकी जो इस्तेमाल किस साम्राज्य में किया जाता था? तो चोल साम्राज्य में। तो क्वेश्चन ऐसे बन सकता है। और संगोल, जो संगोल सत्ता जो है वह हस्तांतरण की पहचान रहा है और तमिल संस्कृत की शान रहा है, ठीक है। अगर हम बात करते हैं क्या कि यह राजदंड पाँच फीट लंबा और इसकी शीर्ष पर नंदी बैल जो न्याय का प्रतीक है। तो क्वेश्चन आएगा कि इसकी लंबाई कितनी है? पाँच फीट लंबा है और इसके शीर्ष पर जो नंदी बैल है उसका किसका प्रतीक है? तो न्याय का प्रतीक है, ठीक है। और लोकसभा का आंतरिक हिस्सा राष्ट्रीय पक्षी मोर पर आधारित है और वहीं राज्यसभा का आंतरिक हिस्सा जो है राष्ट्रीय फूल कमल पे आधारित है। क्वेश्चन आएगा कि लोकसभा का आंतरिक हिस्सा किस किस पक्षी पर आधारित है? तो मोर पर आधारित है। वहीं राज्यसभा का आंतरिक हिस्सा किस फूल पर आधारित है? तो राष्ट्रीय फूल कमल पर आधारित है। संसद परिषद में राष्ट्रीय वृक्ष क्या है? तो बरगद है, ठीक है। देखिए फ्रेंड्स, तो ये आपका यहाँ पे जो news@365 जो एक साल का जो संपूर्ण करंट अफेयर्स है जो आप लोग की डिमांड पे मैं इसको पूरा कंप्लीट करवा दिया हूँ फ्रेंड्स। तो देखिए ये वर्ष दो हज़ार तेईस की एक संपूर्ण महत्वपूर्ण घटनाएं हैं, तो इसे आप जरूर देखिएगा, इसको मिस मत कीजिएगा फ्रेंड्स। ये एग्जाम पॉइंट से बहुत इंपॉर्टेंट वीडियो है, ठीक है फ्रेंड्स। और जितने भी टॉपिक्स बाय वीडियो मैं अपलोड करती हूँ इसका फ्रेंड्स पीडीएफ चाहिए तो नीचे दिए गए डिस्क्रिप्शन बॉक्स में टेलीग्राम का लिंक है, उसे आप ज्वाइन होकर इसका पीडीएफ आप ले सकते हैं, ठीक है फ्रेंड्स। तो फिर भी मिलते हैं एक नेक्स्ट नए वीडियो में। बाय बाय, जय हिंद दोस्तों।